दोस्तों, इंडिया में हमें Gold बहुत पसंद है, चाहे हम इन्वेस्टमेंट के लिए खरीदना चाहें, चाहे ज्वेलरी के लिए खरीदना चाहें। तो 2023 में दो बड़े चेंजेस आ गए हैं Gold से रिलेटेड, जो हमें पता होने बहुत ज़रूरी हैं, चाहे हम उसे ज्वेलरी के लिए खरीदना चाहें Gold को, या फिर हम इन्वेस्टमेंट के लिए खरीदना चाहें। वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है, बने रहिए। तो दोस्तों, पहले बात करेंगे कि अगर हम Gold को ज्वेलरी की फॉर्म में खरीदते हैं तो अभी तक हम लोग कैसे खरीदते थे। हम जनरली एक अपने लोकल ज्वेलर के पास जाते थे और लोकल ज्वेलरी खरीद लेते थे। कोई जरूरी नहीं है कि हम हॉलमार्क्ड ज्वेलरी ही खरीदें। तो वो जो क्वालिटी प्रॉमिस कर रहा है आपका लोकल ज्वेलर, वो हो सकता है सेकंड ज्वेलर को, थर्ड ज्वेलर को, फोर्थ ज्वेलर को सेम क्वालिटी मंजूर ना हो। आप जब भी अक्सर देखेंगे किसी आप थर्ड पार्टी ज्वेलर के पास जाएंगे सेम ही ज्वेलरी को लेके, वो जनरली बोलेंगे आपको कि भाई इसकी तो क्वालिटी कम है, हमारे हिसाब से ये 22 कैरेट का Gold नहीं है, हमारे हिसाब से तो ये 18 कैरेट का Gold ही है। तो अगर आपको वो ज्वेलरी या तो चेंज करानी है या फिर वापस बेचनी है तो आपको वापस से अपने उस लोकल ज्वेलर के पास ही जाना पड़ता था। लेकिन अब ये चेंज होने वाला है। अप्रैल 2023 से कंपलसरी कर दिया गया है कि हर पीस ऑफ ज्वेलरी को हॉलमार्क्ड होना जरूरी है, यानी कि हर सिंगल पीस ऑफ ज्वेलरी का एक यूनिक आईडी होगा जो उसके ऊपर लिखा जाएगा। तो इससे होने वाले हैं दो बड़े फायदे। पहला तो ये कि ऑब्वियसली हमें प्योरिटी का एश्योरेंस मिल जाएगा। अगर हम उस ज्वेलरी को कहीं पे भी बेचना चाहेंगे ऑल ओवर द कंट्री, वो एक सेम ही स्टैंडर्ड होगा, उसी के हिसाब से हमें पैसे मिलेंगे। दूसरा बड़ा फायदा, अगर कल को आपको बाई चांस किसी इमरजेंसी की वजह से Gold के अगेंस्ट लोन लेना पड़ जाता है तो हॉलमार्क्ड ज्वेलरी के अगेंस्ट आपको बेटर इंटरेस्ट रेट्स मिलेंगे। सो ये जो यूनिक आईडी है इसके बारे में हमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होने जरूरी हैं, जिससे कि हम खुद भी जान सकें कि वो हॉलमार्क सही है या नहीं। तो यहाँ पे देखिए तीन तरीके के मार्क अब लगाने जरूरी हैं। पहला मार्क होता है बीआईएस लोगो, यानी कि जो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स का लोगो है वो होता है, जो एक ट्रायंगल फॉर्म में होता है। सेकंड मार्क होता है प्योरिटी मार्क। फॉर एग्जांपल अगर उस पर लिखा है 22K916, इसका मतलब है वो 22 कैरेट Gold है जिसमें 91.6% Gold है। और तीसरा मार्क होता है एक 6 डिजिट HUID, जिसे हम कहते हैं हॉलमार्क यूनिक आईडी, जो हर पीस ऑफ ज्वेलरी का एक यूनिक आईडी होता है जिसके थ्रू वो ट्रेस होती है। तो ये 6 डिजिट HUID लगाना जरूरी हो गया है हर पीस ऑफ ज्वेलरी पे। पहले ये 4 डिजिट हॉलमार्क आईडी हुआ करते थे, वो वाले भी वैलिड डेफिनेटली रहेंगे। जो भी आपने अभी तक हॉलमार्क्ड ज्वेलरी खरीदी है डेफिनेटली वो भी वैलिड है। तो यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल के आ जाता है। अब काफी लोग सोचेंगे कि हमारे पास जो एग्जिस्टिंग ज्वेलरी है जो अभी तक हॉलमार्क्ड नहीं है, क्या हम उसको हॉलमार्क्ड करा सकते हैं? जी हाँ, डेफिनेटली आप उसको भी हॉलमार्क्ड करा सकते हैं। आप एक बीआईएस रजिस्टर्ड ज्वेलर के पास जा सकते हैं जो आपके लिए उसको हॉलमार्क करा के दे सकता है। दूसरा ऑप्शन आपके पास ये भी है, अगर आप उस ज्वेलरी का डिजाइन चेंज कराना चाहते हैं तो उसको ऑब्वियसली पिघला के वो नई ज्वेलरी आपको दे सकता है जो हॉलमार्क्ड हो सकती है। और ये हॉलमार्क कराने में कोई ज्यादा पैसे भी खर्च नहीं होते हैं। एक पीस ऑफ ज्वेलरी का हॉलमार्क करीब ढाई सौ तीन सौ रुपए में हो जाता है। और अगर आप ये हॉलमार्क चेक भी करना चाहें तो आप बीआईएस केयर की ऐप पे जाके अपना HUID number verify HUID पे अगर आप जाएंगे तो वहां पे जाके भी आप अपना चेक कर सकते हैं। तो ये सारे के सारे ट्रेसेबल हैं, वहां पे आपको सारी डिटेल्स मिल जाती हैं कि कौन से ज्वेलर से आपने कौन सी पीस ऑफ ज्वेलरी खरीदी थी। और इनकेस आपको जो प्योरिटी प्रॉमिस करी है हॉलमार्क के अंदर, अगर उसके अंदर प्योरिटी में शॉर्टेज आती है तो आपको कॉम्पेंसेशन भी मिलेगा। जो भी शॉर्टेज आई है प्योरिटी के अंदर उसका टू टाइम्स कॉम्पेंसेशन आपको मिलेगा। तो आई थिंक ये काफी पॉजिटिव मूव है। अब से हम जो भी Gold ज्वेलरी खरीदेंगे तो आई थिंक हम प्योरिटी के लिए तो श्योर हो ही सकते हैं। दूसरा बड़ा और पॉजिटिव मूव है, अगर आप फिजिकल Gold को Electronic Gold Receipt के अंदर कन्वर्ट करते हैं तो उस पर कोई कैपिटल गेन्स टैक्स नहीं लगेगा। इनफैक्ट काफी लोग ये पूछेंगे कि ये Electronic Gold Receipt kya hota hai। देखिए, ईजीआर यानी कि Electronic Gold Receipt को आप एक डीमटेरियलाइज्ड शेयर्स की तरह ही समझ सकते हैं। जैसे कि पहले अगर हमें किसी कंपनी के शेयर्स खरीदने होते थे तो हमें फिजिकल शेयर सर्टिफिकेट मिलते थे, लेकिन अब जब हम शेयर्स खरीदते हैं तो हम खरीदते हैं शेयर्स को डीमैट फॉर्म में, यानी कि डीमटेरियलाइज फॉर्म में। जब भी हम अपने शेयर्स खरीदते हैं वो हमारे डीमैट अकाउंट के अंदर आ जाते हैं। सेम वे अगर हम Gold खरीदना चाहें तो हम Electronic Gold Receipt खरीद सकते हैं। ये जो ईजीआर्स हैं ये एक्सचेंजेस पे ट्रेड होते हैं, ये हमारे डीमैट अकाउंट के अंदर क्रेडिट हो जाते हैं अगर हम एक ईजीआर को खरीदते हैं। और कल को अगर हम इस ईजीआर को फिजिकल Gold में भी कन्वर्ट कराना चाहते हैं तो वो भी हम करा सकते हैं। सिमिलरली अगर हमारे पास फिजिकल Gold पड़ा हुआ है, हमारे बैंक लॉकर में है, हमारे घर पे है और हम उसको घर पे स्टोर नहीं करना चाहते हैं तो उसको भी हम ईजीआर के अंदर कन्वर्ट करा सकते हैं। हम किसी रजिस्टर्ड वॉल्ट सर्विस प्रोवाइडर के पास जा सकते हैं, वो अपने वॉल्ट के अंदर हमारा Gold स्टोर कर लेगा और हमें उसके अगेंस्ट एक ईजीआर इशू कर देगा जो हमारे डीमैट अकाउंट के अंदर रिसीव हो जाएगी, यानी कि क्रेडिट हो जाएगी, और उसको हम ट्रेड कर सकते हैं स्टॉक एक्सचेंजेस पे। तो यहाँ पे एक लूप होल था, अगर हम फिजिकल Gold को ईजीआर के अंदर कन्वर्ट करते थे तो उसको सेल की तरह ले लिया जाता था और उस पर कैपिटल गेन्स टैक्स लग जाता था। वो कैपिटल गेन्स टैक्स अब नहीं लगेगा, यानी कि जब भी आप फिजिकल Gold को ईजीआर यानी कि Electronic Gold Receipt के अंदर कन्वर्ट करेंगे या फिर उल्टा किसी ईजीआर को फिजिकल Gold में कन्वर्ट करेंगे तो कोई कैपिटल गेन्स टैक्स नहीं लगेगा। लेकिन अगर आपने फिजिकल Gold को ईजीआर में कन्वर्ट किया और उस ईजीआर को थोड़े टाइम बाद बेच दिया स्टॉक एक्सचेंज पे, तो डेफिनेटली आपका कैपिटल गेन्स टैक्स लग जाएगा। और यहाँ पे डेट ऑफ एक्विजिशन आपकी जब आपने कन्वर्ट किया वो नहीं मानी जाएगी, आपकी वही मानी जाएगी जब आपने वो ओरिजिनल फिजिकल Gold खरीदा था जिस तारीख पे, वही आपकी डेट ऑफ एक्विजिशन मानी जाएगी कैपिटल गेन्स टैक्स कैलकुलेशन के पर्पज के लिए। तो मैं समझता हूं कि Gold से रिलेटेड ये दोनों ही काफी पॉजिटिव चेंजेस हैं और इंडिया में ज्यादातर हाउस होल्ड्स में Gold काफी पॉपुलर रहता है, चाहे हम ज्वेलरी की बात करें या फिर इन्वेस्टमेंट की बात करें। सो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा जिससे कि ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास ये अवेयरनेस पहुंचे। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे से सब्सक्राइब करके अपने फोन में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आपको लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं अगले एक ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक सीखते रहिए, कमाते रहिए और हमेशा की तरह खुश रहिए।